Assalamu alaikum dear students. How are you all? I hope you all are fine. So today we are going to read page number 59. That is हमार हमारी ग़िज़ा। आज हमें you three का पहला सबक स्टार्ट करना है, पहला सबक शुरू करना है, जिसका नाम है हमारी ग़िज़ा। हम क्या खाते हैं, ये जो जानवर वगैरह होते हैं ये क्या खाते हैं और उस खाने से हमें क्या हासिल होता है, ठीक है। सो सबक शुरू करने से पहले हमें यहाँ पे कुछ सवालात दिए गए हैं जिनके हमें जवाबात देने हैं। सो पहला सवाल क्या है, गाय क्या खाती है? My dear students, गाय क्या खाती है? गाय डैश डैश खाती है। यहाँ पे हमें ऑप्शंस दिए हुए हैं, खाना, घास। क्या गाय घास खाती है या गाय खाना खाती है? My dear students, as you know, as we all know कि गाय क्या खाती है? गाय घास खाती है। सो हमें यहाँ पे टिक देनी है, किसको? घास को। गाय क्या खाती है? गाय घास खाती है। सो दूसरा सवाल क्या है हमारा, घोड़ा क्या खाता है? ये जो घोड़ा होता है वो क्या खाता है? घोड़ा डैश डैश खाता है। यहाँ पे हमें ऑप्शंस दिए हुए हैं, गोश्त और दाना। क्या ये जो घोड़ा है वो गोश्त खाता है या वो दाना खाता है? एज we all know कि घोड़ा तो गोश्त नहीं खाता है बल्कि क्या खाता है? दाना खाता है। सो हमें किसको टिक देनी है? ये जो दाना यहाँ पे है इसी को हमें टिक देनी है। सो हमारा तीसरा सवाल क्या है, शेर, रीछ और भालू क्या खाते हैं? कहते हैं ये जो शेर है, रीछ है, भालू है, ये क्या खाते हैं? ये जानवर डैश डैश खाते हैं, घास या गोश्त। क्या ये घास खाते हैं या ये गोश्त खाते हैं? क्या खाते हैं? ये गोश्त खाते हैं। जो ये जो छोटे छोटे जानवर होते हैं ये उनका गोश्त खाते हैं, ठीक है। सो, हमने पहले का क्या लिखा? गाय घास खाती है, घोड़ा दाना खाता है, शेर, रीछ और भालू क्या खाते हैं? ये जानवर गोश्त खाते हैं, ठीक है। सो, अब हम रीडिंग स्टार्ट करते हैं। घास, भूसा और दाना गाय और घोड़े की ग़िज़ा है और छोटे छोटे जानवरों का गोश्त शेर, रीछ और भालू की ग़िज़ा है। कहते हैं घास, भूसा और दाना गाय और घोड़े की ग़िज़ा है। ये कौन खाता है? घास, भूसा और दाना ये खाते हैं। ये एक तो घोड़े जो होते हैं, एक तो वो खाते हैं और जो गाय होते हैं वो खाते हैं। और छोटे छोटे जानवरों का गोश्त शेर, रीछ और भालू की ग़िज़ा है। और ये जो छोटे छोटे जानवर होते हैं वो किसकी ग़िज़ा होती है? शेर, रीछ, भालू, वो सब इन इन छोटे छोटे जानवरों का गोश्त खाते हैं। आइए आज हम ग़िज़ा के बारे में पढ़ेंगे। अब हमें किसके बारे में पढ़ना है? ग़िज़ा के बारे में पढ़ना है। So my dear students turn your page आप निकालिए पेज नंबर सिक्सटी। पहला क्या है? गुंदुम, चावल, गोश्त, सब्जियाँ, दालें, फल, दूध, अंडा। ठीक है? गुंदुम, चावल, गोश्त, सब्जियाँ, दालें, फल, दूध, अंडा। कुदरत की दी हुई कैसी कैसी नियामतें हम ग़िज़ा के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। इंसान हो या चरिंदो परिंद या फिर पेड़ पौधे, कुदरत ने हर ज़ी रूह के लिए ग़िज़ा का सामान मुहैया रखा है। ज़िंदा रहने के लिए हवा और पानी ही काफ़ी नहीं, इसलिए ग़िज़ा भी ज़रूरी है। ग़िज़ा की चीज़ों में कुछ चीज़ें तो मौजूद है ही, मसलन मछलियाँ। कुछ चीज़ों में हमारी कोशिश और मेहनत दरकार होती है। हम अनाज और सब्जियों की काश्त करते हैं, गोश्त और अंडों के लिए मुर्गियाँ पालते हैं, फलों के लिए पेड़ उगाते हैं, दूध के लिए गाय बकरी पालते हैं। अब तो बाज़ जगहों पर मछलियाँ भी पा, पाली जाती है। खाने की इन चीज़ों को हम अपनी आदत और पसंद के मुताबिक खाते हैं। फलों से रस निकालते हैं, दूध से मक्खन, घी और दही बनाते हैं। My dear students, कुदरत की दी हुई कैसी कैसी नियामतें हम ग़िज़ा के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। कहते हैं अल्लाह ताला ने जो हमें अता की है उन नियामतों में से ये जो ग़िज़ा है ये भी कुदरत की दी हुई, ये भी एक अल्लाह की दी हुई नियामतों में से एक है, जिससे हम ग़िज़ा के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, हम खाते हैं। इंसान हो या चरिंदो परिंद, कहते हैं चाहे इंसान हो, चरिंद हम कहते हैं चरने वाले जानवर, ठीक है, परिंद हम कहते हैं उड़ने वाले जानवरों को, या फिर पेड़ पौधे हों, कुदरत ने हर ज़ी रूह के लिए ग़िज़ा का सामान मुहैया रखा है। कहते हैं अल्लाह ताला ने जानवरों के लिए भी, ज़ी रूह मीन्स जानदारों के लिए भी, ठीक है, कहते हैं अल्लाह ताला ने जानदारों के लिए ग़िज़ा का सामान मुयस्सर रखा है, हमारे लिए ग़िज़ा का सामान मुयस्सर रखा है।
ज़िंदा रहने के लिए हवा और पानी ही काफ़ी नहीं कहते हैं। ज़िंदा रहने के लिए खाली हमें एयर और वाटर की ज़रूरत नहीं होती है, इसलिए ग़िज़ा भी ज़रूरी है। इसलिए हमें और क्या चाहिए? हमें और ग़िज़ा की ज़रूरत होती है। ग़िज़ा की चीज़ों में कुछ चीज़ें तो मौजूद है ही, मसलन मछली कहते हैं ये जो ग़िज़ा है उन चीज़ों में बहुत सी चीज़ें क्या है मौजूद होती है, मसलन मछलियाँ, मतलब कि जो फिश होती है। कुछ चीज़ों में हमारी कोशिश कोशिश और मेहनत दरकार होती है। कहती है कुछ हमें कुछ ग़िज़ा, कुछ चीज़ पाने के लिए मेहनत करनी पड़ती है, ठीक है। हम अनाज और सब्जियों की काश्त करते हैं, कहते हैं हम अनाज और सब्जियों की काश्त करते हैं, मतलब कि ये उगाते हैं। सब्जियां जो होती है वो उगाते हैं, अनाज जो होती है वो उगाते हैं। गोश्त और अंडों के लिए मुर्गियां पालते हैं, कहती है गोश्त, गोश्त जो हम खाते हैं गोश्त के लिए और अंडों के लिए, एग्स के लिए हम क्या करते हैं, हम मुर्गियां पालते हैं। फलों के लिए पेड़ उगाते हैं। ये जो फल होते हैं, आप एज you all know कि ये क्या कहते हैं इसको, सेब का पेड़ होता है, आम का पेड़ होता है, वैसे ही बोलते हैं ये फलों के लिए पेड़ उगाते हैं। हम फलों के लिए क्या करते हैं, पेड़ उगाते हैं। दूध के लिए गाय बकरी पालते हैं, और दूध के लिए हम किसको पालते हैं, गाय या बकरी को पालते हैं। अब तो बाज़ जगहों पर मछलियां भी पाली जाती है, कहते हैं। और बाज़ जगहों पर क्या होता है, ये जो मछलियां है ये भी पाली जाती है। खाने की इन चीजों को हम अपनी आदत और पसंद के मुताबिक खाते हैं। कहते हैं ये जो खाने की चीजें होती है इनको हम अपनी आदत, मतलब कि जो हमारी आदत होती है, जो हमारी आदत होती है खाने की और हमारी पसंद, ठीक है, और हम अपनी पसंद के मुताबिक ये खाते हैं। फलों से रस निकालते हैं। अब हम क्या करते हैं, फलों से हम क्या निकालते हैं, फ्रूट से हम क्या निकालते हैं, रस निकालते हैं, मतलब उनका जूस निकालते हैं। दूध से मक्खन, घी और दही बनाते हैं। और ये जो दूध होता है उनसे क्या बनाते हैं, मक्खन बनाते हैं, घी बनाते हैं और दही बनाते हैं, ठीक है। My dear students, turn your page, आप निकालिए पेज नंबर 61। गुंदुम से मक्की की रोटी बनाते हैं। गुंदुम से हम क्या करते हैं, मक्की की रोटी बनाते हैं। कुछ सब्जियां ताज़ा ताज़ा खाते हैं और कुछ पकाकर खाते हैं। कहते हैं कुछ सब्जियां जो होती है वो हम ताज़ा ताज़ा खाते हैं, जब निकालते हैं तो खाते हैं, और कुछ पकाकर खाते हैं और कुछ फ्राई करके खाते हैं। तरह तरह के पकवान तैयार करते हैं। कहते हैं हम तरह तरह के पकवान, पकवान मीन्स पका हुआ खाना, कहते हैं हम तरह तरह के पकवान बनाते हैं, तरह तरह के पकवान इन सब्जियों से तैयार करते हैं।
मीठे भी, खट्टे भी। मीठे भी हम बनाते हैं और खट्टे भी बनाते हैं। नमकीन भी, तीखे भी, और नमकीन भी बनाते हैं और तीखे भी बनाते हैं। आमतौर पर ग़िज़ा के मामले में लज्जत और जायके का ख्याल रख रहना रहता है। कहते हैं आम तौर पर ये जो ग़िज़ा होता है इसके मामले में मतलब कि इसको बहुत ज़्यादा टेस्ट होना चाहिए, ठीक है। जायके मीन्स मज़े का, ठीक है, मतलब कि इसमें बहुत ज़्यादा मज़ा होना चाहिए। हमें ये ख्याल रखना चाहिए अपने दिल में कि नहीं, इसको बहुत मज़ा होना चाहिए, तभी हम उसको खा सकते हैं। जो चीज़ जिस कदर लजीज मालूम हो वो उस कदर पसंद की जाती। कहती है जो चीज़ जिस कदर लजीज मालूम हो, मीन्स कि हमें पता हो कि हाँ इसको मज़ा है, तभी इसको खाने का मज़ा आता है, वरना इसको कोई पसंद ही नहीं करता है। लेकिन कम लजीज चीज़ें भी गैर ज़रूरी नहीं होती, लेकिन जिनको मज़ा नहीं होता है वो भी गैर ज़रूरी, वो हम मतलब कि वो भी हमें ज़रूरत होती है, ठीक है। कभी कभी कड़वी कसीली चीज़ें जिस्म के लिए फ़ायदेमंद होती है। कहते हैं कभी कभी कड़वी और कसीली चीज़ें मीन्स कि ये जो होती है, हम अगर हम ज़्यादा फ्राई करके पकाते हैं खाना तो फिर वो हमारी सेहत के लिए ठीक नहीं होता है। वही बोलता है कभी कभी कड़वी कसीली चीज़ें जिस्म के लिए फ़ायदेमंद होती है। कहते हैं कसीली चीज़ें क्या, कसीली मीन्स त्रोश जिस्म के लिए फ़ायदेमंद होती है, मसलन नीम का रस या करेले। कहते हैं कभी कभी ये जो कुछ खाने में कुछ चीज़ें होती है मतलब उनको मज़ा ही नहीं होता है, लेकिन वो जिस्म के लिए फ़ायदेमंद होती है, जैसे नीम का रस और करेले का जूस, ठीक है। मतलब कि नीम का रस मीन्स कि ये जो नीम होता है उनके पत्तू उनके पत्तों को हम क्या करते हैं, उन उनका हम रस निकालते हैं तो फिर पीते हैं, वो हमारे जिस्म के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। और करेले का जो जूस होता है वो भी हमारे जिस्म के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। खाने पीने की आदत मुख्तलिफ़ जगहों पर मुख्तलिफ़ होती है। कहते हैं ये जो खाने पीने की आदत होती है ये मुख्तलिफ़ जगहों पर मतलब डिफरेंट होती है। मतलब कि कश्मीर में एक तरह का खाना होता है, बाहर दूसरा तरह दूसरी तरह का खाना होता है। वैसे ही बोलते हैं खाने पीने की आदत मुख्तलिफ़ जगहों पर मुख्तलिफ़ होती है। जहाँ जो चीज़ ज़्यादा दस्तयाब होती है वहाँ उसका चलन ज़्यादा होता है। कहते हैं जहाँ जिस चीज़ की ज़्यादा दस्तयाब मतलब कि जो जहाँ पे ज़्यादा मिलता है उस उस चीज़ का चलन मीन्स का रिवाज उस जगह पे ज़्यादा होता है। इसे ग़िज़ा के तौर पर खाना एक तरह की मजबूरी है, फिर यही मजबूरी आदत बन जाती है और यही आदत पसंद की पसंद भी पसंद बन जाती है। कहते हैं ये जो ग़िज़ा है ये आमतौर पर खाने का एक खाने मतलब कि इसे ये हमारी मजबूरी है, खाना खाना एक तरह की मजबूरी है, फिर यही मजबूरी आदत बन जाती है और फिर ये जो मजबूरी है ये क्या बन जाती है, हमारी आदत बन जाती है और यही आदत पसंद बन जाती है और ये जो आदत है ये हमारी पसंद भी बन जाती है।
ले, लेकिन आजकल रस आजकल रसल व रसाइल में काफ़ी तरक्की हुई है। एक जगह की ग़िज़ाई अजनास, सब्ज़ियाँ, फल और दूसरी चीज़ें बहुत जल्द दूसरी जगह पहुंचाई जा सकती है। कहते हैं लेकिन ये जो इसका रस्म रिवाज है, इसका इसकी नकलो हरकत है, ये जल्द ही मतलब कि तब्दील हुई। अब हम इसको एक जगह से दूसरी जगह आसानी से ले जा सकते हैं। ये चाहे सब्जियां है, चाहे कुछ और है, फल है, ये हम एक जगह से दूसरी जगह जल्दी पहुंचा सकते हैं। इसलिए लोगों की पसंद पसंदें बदल गई है, इसलिए अब लोग एक ही खाना खाना पसंद नहीं करते हैं। दुनिया भर की चीज़ें बाज़ार में दस्तयाब होती है। कहते हैं ये जो दुनिया है, तमाम दुनिया भर की चीज़ें कहाँ दस्तयाब होती है? बाज़ारों में दस्तयाब होती है। जेब में पैसा हो तो जि, जिस चीज़ का मन करे वो खा सकते। अगर हमारे पास पैसे हो तो मतलब कि जिसका भी हमें मन हो हम वो चीज़ ला सकते हैं बाज़ार से और खा सकते हैं। माय डियर स्टूडेंट्स, आज की क्लास के लिए इतना ही। और हाँ, जो आज हमने ये इसमें जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स थे, आज हमने जो ये पढ़े हैं, आप इनको अपनी कॉपी पे लिखना। ये जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स थे, आज हमने कुछ नए वर्ड्स सीखे हैं, आप इनको अपनी नोटबुक पे लिखना, ठीक है? सो आज की क्लास के लिए इतना ही। और हाँ, आप इसकी रीडिंग घर पे अच्छे से करना। आज की क्लास के लिए इतना ही। अगली क्लास तक के लिए फ़ी अमानिल्लाह।